चाइनीज कंपनी के ऐप्स को भारत सरकार द्वारा बैन किया गया था, जिसके बाद अब एक बार फिर भारत सरकार ने चीनी कंपनियों को नोटिस भेज दिया, जिसके बाद अब कंपनियों के पास आज का दिन जवाब देने के लिए आखिरी है। जानकारी के मुताबिक अगर चीनी कंपनियां आज शाम तक इस नोटिस का जवाब नहीं देती हैं तो बचे हुए चीनी ऐप्स को भी हमेशा के लिए बैन किया जा सकता है। आपको बता दें, हाल ही में 50 कंपनियों ने सरकार के इस नोटिस का जवाब दे दिया है, लेकिन अभी भी कुछ कंपनियां बाकी है जिन्होंने अभी तक जवाब नहीं दिया है। बता दें, सरकार ने इन कंपनियों के जवाब की समीक्षा करने के लिए एक टीम भी बनाई है। भारत सरकार ने 8 जुलाई को उनसाठ चीनी कंपनियों को नोटिस भेजा था। इस नोटिस को भेजे तीन हफ़्ते हो चुके हैं। सरकार ने कंपनियों से 70 से अधिक सवाल पूछे थे, जिसके जवाब कंपनियों को 28 जुलाई तक देने थे और आज 28 जुलाई का दिन इन कंपनियों के लिए आखिरी दिन है। इन कंपनियों से भारत सरकार द्वारा डेटा शेयरिंग को लेकर सवाल पूछे गए थे। साथ ही उनकी प्रोसेसिंग स्टोरेज कैसे करती है कंपनी, इस पर भी सवाल पूछे गए थे। जानकारी के मुताबिक माइटी ने साइबर लॉ विभाग के ग्रुप कोऑर्डिनेटर की अध्यक्षता में कमेटी बनाई है। ये कंपनी एक दो हफ़्ते के अंदर जवाबों की समीक्षा करेगी। अगर इसमें यह पाया गया कि चीनी टेक कंपनियों के चीन के अलावा कहीं और सर्वर स्थापित किए हुए हैं, तभी उन्हें राहत दी जा सकती है, वरना सरकार ऐप्स पर बैन लगा सकती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.